दोस्तों नमस्कार, आज दोस्तों आप लोग को बताने वाला हूँ और दिखाने वाला हूँ साथ में कि अगर आपके फार्म में बार-बार सीआरडी जैसी या वायरल की कोई भी समस्या आ रही है तो आपको अपने फार्म को किस तरह से सुरक्षित करना होगा, इसके लिए आपको क्या-क्या मटेरियल्स अपने फार्म में डाल करके और किस तरह से प्रयोग करना है, कैसे आपको अपने फार्म के पहले अच्छी तरह से सफाई कर लेनी है। जब आपके फार्म की अच्छी तरह से सफाई हो जाए दोस्तों, यानी कहीं भी भूसी जो पुरानी भूसी होती है दोस्तों वो पूरी तरीके से निकल जाए, इसके बाद में आपको पानी अच्छी तरह से पूरे फार्म के अंदर इतना पानी मारना है कि आ ऊपर की जो लेयर होती है दोस्तों वो पूरी तरीके से गीली हो जाए। आपको सारे अपने पिलर्स पे भी मार देने हैं पानी। तो जब आप इस तरह से कर लेते हैं दोस्तों पानी मार करके, इसके बाद में आपको बताता हूँ कि क्या-क्या मिलाना होता है दोस्तों। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बाल्टी के अंदर हम पानी लिए हैं और पानी में डाल रहे हैं फार्मूलिन। और फार्मूलिन दोस्तों कम से कम, जैसे मान लीजिए कि यहाँ जो आप 20 लीटर की बाल्टी देख रहे हैं तो इस बाल्टी में कम से कम दस ली ढाई सौ एम एल से तीन सौ एम एल के बीच में फार्मलिन डाला जाएगा। और फिर इसके बाद में इसमें एक लगभग आधा केजी चूना डाला जाएगा। और इसके बाद में दोस्तों ये दोनों को अच्छी तरह से मिला दिया जाएगा पूरे पानी में। और फिर उसके बाद में आप लेके आएंगे दोस्तों ब्लीचिंग पाउडर, जिसका नाम आपने अगर पोल्ट्री फार्मिंग में तो आपने लोगों ने सुना ही होगा दोस्तों। तो फिर लेंगे हम ब्लीचिंग पाउडर और इन तीनों को इन तीनों चीज़ों को दोस्तों अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो फार्मूलिन और चूना हो चुका है, अब इसमें डालना है ब्लीचिंग पाउडर। और यहाँ पे देखिए दोस्तों हम लेके आ चुके हैं ब्लीचिंग पाउडर। और ब्लीचिंग पाउडर जो होता है अपना, इसको ऐसे अगर डाल दिया जाएगा तो ये पानी में अच्छी तरह से घुलता नहीं, इसलिए इसको हाथ से मिलाना पड़ता है। तो इससे कोई नुकसान नहीं होता है दोस्तों कि मतलब हाथ वगैरह कटने का कोई ख़तरा नहीं होता है, तो आप आसानी से इसको हाथ से भी मिला सकते हैं। जैसे कि देख रहे हैं आप, हमने खुद इसको मिलाया है अपने हाथों से। जब ये अच्छी तरह से सारी तीनों चीज़ों को मिला लिया जाएगा और मिलाने के बाद में दोस्तों हम क्या करेंगे, कि इसको लेके चलेंगे और जहाँ पे हमारा गीला हो चुका है, यानी हमने पानी मार दिया है, वहाँ पे आपको दिखाते हैं कि किस तरह से हम इसको ऊपर से डाल करके और पूरा झाड़ू से अच्छी तरह से इसका, इसको फैलाते हैं ताकि मिट्टी में ये अच्छी तरह से पकड़ ले और मिट्टी के अंदर जितने भी कीड़े मकोड़े हों वो पूरी तरीके से नष्ट हो जाएं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों कि पानी मार दिया गया था पहले ही और फिर से एक बार पुनः पानी मारा जाएगा और पानी मारने के साथ में ये दवा भी डाला जाएगा साथ साथ में। और इसके बाद में यहाँ पे आप देख रहे हैं दोस्तों दवा भी डाली जा रही है और फिर इसको झाड़ू से, जो भी है आपके पास जिस भी प्रकार का झाड़ू हो, पर वो झाड़ू अच्छी तरह से मिट्टी और ये दवाओं को एक में मिला सके ऐसा झाड़ू होना चाहिए। तो हमने कांडी वाला झाड़ू यूज किया है इसमें दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे हैं दोस्तों कि हम इसको अच्छी तरह से पूरा ऐसे बना रहे हैं ताकि अब इस तरह से अगर दोस्तों आप लोग अपने फार्म की सफाई करते हैं और सफाई करने के बाद में फिर इस तरह से अगर इन सारे केमिकलों को मिला करके एक साथ में आप फार्म को अच्छी तरह से लिपाई कर देते हैं तो आप ये मान के चलिए दोस्तों कि कभी भी आपके फार्म में पुराना बैक्टीरिया या वायरस या जो भी इन्फेक्टेड कुछ भी होगा वो उसके रहने का चांसेस पूरा ख़त्म हो जाता है। तो इस प्रक्रिया को करने, पूरा करने के बाद में दोस्तों अपन क्या करते हैं कि ऊपर से चूना और नमक, इन दोनों चीज़ों को दोस्तों अच्छी तरह से गीले में ही अच्छी तरह से छिड़क देते हैं ताकि ये अच्छे से मिट्टी को पकड़ ले और ऊपर जो भी बचा हो वो भी पूरी तरीके से नष्ट हो जाए। और ऊपर के लिए दोस्तों आप क्या करते हैं कि आप एक टंकी पानी लेंगे, जैसे कि स्प्रे वाली टंकी होती है, स्प्रे मशीन, उसमें एक टंकी पानी ले लेंगे और एक टंकी में लगभग आधा लीटर फार्मालिन डाल करके आप छप्पर की ओर नोजिल को कर करके दोस्तों पूरा ऊपर फुल हाइट के साइड से लेके किनारे तक का आप लोग को ऊपर में भी अच्छी तरह से स्प्रे कर देना है। अगर किसान भाई इस तरह से इन सारी चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो मेरा दावा है दोस्तों कि कभी भी आपके फार्म के अंदर जो बीमारियां आ जाती हैं, जैसे कि मान लीजिए बहुत सारे किसान कहते हैं भाई पिछले लाट में भी ये बीमारी थी और अगले लाट में भी ये बीमारी आ गई, तो ये सारी समस्याएँ दोस्तों बिल्कुल भूल जाइए। अगर आपने इस तरह से अपने फार्म में काम किया है तो मेरा दावा है कि आप लोगों को इन समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो आशा करता हूं दोस्तों कि यह वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों बीच में टाइम ना मिलने के कारण मैंने इस चैनल पे एक भी वीडियो अपलोड नहीं किया था, पर अब दोस्तों जो भी मेरा एकदम पोल्ट्री के करीब से वीडियो होता है वो वीडियो सारा इस चैनल पर आना शुरू हो जाएगा। तो आप लोग अपना प्यार इस पर भी बनाए रखें। Thank.